आप सभी भक्तों को जय श्री राधे। हमारे चैनल B S Sharma Bhardwaj में आप सभी भक्तों का, माता बहनों का हम स्वागत कहते हैं। भक्तों, आज की कथा में हम श्रीमद् भागवत महापुराण के मासिक पारायण के बारे में दिन की कथा प्रारंभ कर रहे हैं। आज की कथा में महाराज पृथु, जो भगवान विष्णु के अंश अवतार थे, उनकी कथा से प्रारंभ होगी। आप सभी जो है श्रीमद् भागवत महापुराण को नमस्कार करके श्रीमद् भागवत महापुराण की इस कथा का श्रवण करें। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। नैमिषे सूतमासीनः मभिवाद्या महामतिं कथामृता रसस्वादः कुशला शौनको ब्रवीत। नैमिषारण्य तीर्थ में श्री सूत जी महाराज शौनक अट्ठासी हजार ऋषियों से कहते हैं कि ऋषिवरों, सुखदेव जी महाराज परीक्षित से कहते हैं, परीक्षित महाराज पृथु का जो है बहन की भुजाओं का मंथन करके जब जन्म हुआ तो उस समय महाराज पृथु के हर्ष के समय पर सभी देवताओं ने आकर के भेंटें दी। महाराज पृथु जो है भगवान विष्णु के अंश अवतार थे, उनके दाहिने हाथ में शंख का चिन्ह था। सभी ने नमस्कार किया, शंख चक्र गदा पद्म के चिन्ह थे। महाराज पृथु सिंहासन पर बैठ करके संसार का पालन करने लगे। महाराज पृथु के राज्य में कोई भी दुखी नहीं था, संसार में सब सुखी थे, परंतु अचानक ऐसा प्रकोप हुआ कि कई वर्षों तक वर्षा नहीं हुई, जिस कारण से संसार में अकाल पड़ गया। अकाल की स्थिति पर सभी प्रजाजनों ने आकर के महाराज पृथु के दरबार में दुआई लगाई कि हे भगवान, हे महाराज, वर्षा न होने के कारण हम जो है कुछ भी उत्पन्न नहीं कर पा रहे। हम खेती में जो भी बीज बोते हैं उसको उस समय पर पृथ्वी जो निगल जाती है, भूमि अन्न उपजा नहीं रही है, भूमि बंजर हो गई है, अकाल की स्थिति है। ऐसे समय पर क्या किया जाए? हम प्रजा जो है मोहताज हो गए दाने दाने के लिए, जो भी अन्न डालते हैं सारा खा जाती है। हम नदियों से पानी ला करके भी देते हैं, तब भी जो पृथ्वी अन्न को नहीं उपजाती। अब हम क्या करें? प्रजा के ऐसे वचन सुनकर के महाराज पृथु को क्रोध आया। उन्होंने पृथ्वी को मारने के लिए धनुष पर बाण चढ़ाया। महाराज पृथु जो है उस समय पर पृथ्वी को भयभीत करने लगे। महाराज पृथु को क्रोध में देख करके पृथ्वी भी जो है बड़ी व्याकुल हो गई और गाय का रूप धारण करके संसार में भागने लगी, परंतु हर जगह पर पृथु ने पीछा किया।
तब पृथ्वी ने शांत होकर के लौट करके महाराज पृथु से कहा कि भगवान, आप मुझ निरपराध स्त्री को मारने के लिए क्यों तैयार हैं? हे राजन, प्राणी जो है सपराध स्त्रियों पर प्यार नहीं करते। आप सभी के दीन दयावान, दीन वत्सल, निरपराध गौ पर, एक तो गौ हूँ, पृथ्वी हूँ, स्त्री हूँ, मुझ पर प्यार करना उचित नहीं है। ऐसे किसी भी अवस्था में स्त्री प्यार के योग्य नहीं होती है। आप प्रजापालक हैं, आप मेरी भी रक्षा करें। महाराज पृथु ने कहा, पृथ्वी, तू माया से गौ का रूप बना करके भाग रही है, प्रतिदिन पेट भर के भूसा खाती है, किंतु दूध नहीं देती। तूने मेरी आज्ञा का उल्लंघन कर रखा है, इसलिए मैं तेरा वध करूँगा। तूने संपूर्ण औषधियां और बीज निगल लिए हैं, उन्हें उगा नहीं रही है। इस कारण से संपूर्ण प्रजा में भूख के कारण हाहाकार मचा हुआ है। ऐसी दुष्टता का वध करने में सर्वथा प्रजा की भलाई है। तेरी, तेरा नाश करके मैं योग बल से जल में ही अपनी प्रजा की रक्षा करूंगा। अगर दुष्ट प्राणी कोई भी हो, चाहे पुरुष हो, स्त्री हो, चाहे नपुंसक हो, उसका वध कर देना चाहिए। मित्र जी कहते हैं, विदुर जी, इस प्रकार क्रोध में भरे हुए पृथु को देख करके पृथ्वी देवी ने स्तुति करी और कहा कि भगवान, आप शांत हो, मेरी प्रार्थना सुने। आप उपाय के द्वारा मुझसे अन्न प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आपके पिता के पापों के कारण मैं बंजर हो गई हूँ। इसलिए उनका जो अवलंब है, प्रजा की भलाई के लिए आप मुझसे दोहन करें। इस प्रकार से ब्रह्मा ने जो है पहले अन्नों की सृष्टि करी और यज्ञादि के द्वारा उनका उपयोग ना हो सका। तुम्हारे पिता के द्वारा धर्म नष्ट हो गया था, इसलिए मैं जो है बंजर हो गई हूँ। आप जो है कोई बछड़े की और पात्र की व्यवस्था करें और मेरा दोहन करें। पृथ्वी के मधुर वचन सुनकर महाराज पृथु ने स्वयंभू मनु को बछड़ा बनाया और अपने हाथों में पृथ्वी से समस्त धान डोलिए। उसी समय ऋषियों ने बृहस्पति को बछड़ा बना करके पात्रों में वेदों को दुआ, देवताओं ने इंद्र को बछड़ा बना करके सोने के पात्र में पृथ्वी से अमृत दुआ, दैत्यों ने प्रहलाद को बछड़ा बना करके लोहे के पात्र में मदरा मदरा दोही। इस प्रकार से पृथु के वंशज दक्ष कन्या दिति के पुत्र प्रहलाद का तब तक जन्म नहीं हुआ था, किंतु जो इस वचन के अनुसार प्रहलाद को भावना में जानना चाहिए। जाने कि प्रहलाद का उस समय जन्म नहीं था, फिर प्रहलाद का नाम क्यों आता है? प्रहलाद का नाम इसलिए आता है, प्रहलाद भक्त शिरोमणि है, इसलिए केवल राक्षसों के लिए भावना उत्पन्न की गई है कि प्रहलाद को बछड़ा बना करके पात्र मदरा दोही।
इस प्रकार से पृथ्वी ने जो है सभी के अविष्ट सिद्ध करे। महाराज पृथु ने सरस्वती के किनारे सौ अश्वमेध यज्ञ किए। निन्यानवे यज्ञ जो निर्विघ्न समाप्त हो गए, परंतु सोमा यज्ञ जैसे प्रारंभ किया, इंद्र को उसे सहन नहीं हुआ और इंद्र ने ईर्ष्या वर्ष जो है उनके घोड़े को चुरा लिया। परंतु जो है महाराज पृथु ने अपने घोड़े को इंद्र से छुड़ा करके जो है उस समय पर यज्ञ प्रारंभ कर दी। इंद्र ने अनेक बार पाखंड का सहारा लेकर ब्राह्मण का वेश बना करके घोड़े की चोरी करी। तब पृथु को क्रोध आया और पृथु ने धनुष पर बाण चढ़ा करके इंद्र का वध करना चाहा कि आज मैं इंद्र का वध कर डालूँगा, क्योंकि इसने पाखंड फैला दिया है। उस समय पर सभी ऋषि मुनियों ने आकर के महाराज पृथु को शांत किया। उस समय पर इंद्र के साथ भगवान विष्णु यज्ञशाला में आए। पृथु से बोले, राजन, आपके यज्ञ के विघ्नकर्ता ये इंद्र उपस्थित हैं, ये आपसे क्षमा मांग रहे हैं, इन्हें क्षमा करें, क्योंकि कपट न करना, दूसरों की निंदा न करना, निष्ठुर वचन न बोलना, यही ज्ञानियों के भक्तों के लक्षण होते हैं। दूसरों के गलतियों को भी क्षमा कर देना चाहिए। उस समय पर देवराज इंद्र को जो है महाराज पृथु ने क्षमा कर दिया। फिर भगवान की अनेक तरह से स्तुति करी। महाराज पृथु ने भगवान श्री हरि की स्तुति करी। तब भगवान श्री हरि ने कहा कि राजन, तुम्हारे मन में जो भी इच्छा हो मुझसे वरदान मांगो। महाराज पृथु ने हाथ जोड़कर के कहा, भगवान, अगर आप देना चाहते हैं तो मुझे वरदान दें कि मेरी सर्वदा आप में निश्चल भक्ति बनी रहे। मेरे, मुझे जो है हजारों कानों की शक्ति प्राप्त हो, जिससे अगर आपकी कहीं दूर भी कथा हो रही हो तो कथा भी मुझे सुनाई दे, और कहीं आपकी निंदा हो रही हो तो उस समय पर मेरे कान बहरे हो जाए। भगवान ने वरदान दिया। भगवान जो है वैकुंठ धाम को चले गए। सूत जी कहते हैं, महाराज पृथु भगवान श्री नारायण का ध्यान करने लगे। महाराज पृथु ने उस समय पर सभी प्रजाजनों से अनेक प्रकार के ज्ञान शास्त्रों के द्वारा उपदेश दिए। एक समय महाराज पृथु ने जो है ज्ञान शस्त्र किया, बड़े बड़े ऋषि मुनियों को आमंत्रित किया। उस समय पर जो है सभी सभासदों के बीच में हाथ जोड़ के महाराज पृथु ने कहा, भगवान, आप लोगों ने मुझे राजा प्रजा दोनों को ही दिव्य लोकों की प्राप्ति हो, इसलिए जो है यहाँ का राजा बनाया। परंतु सारी प्रजा भगवान के दिव्य चरित्रों का श्रवण मनन कीर्तन करने में लगी हुई है। यही सत्पुरुषों का धर्म कहलाता है। उस समय सनत कुमार जी भी आए। सनत कुमार जी ने जो है महाराज पृथु को अनेक तरह से ज्ञान दिया।
महाराज पृथु ने सनत कुमार जी का पूजन करा और पूजन करके जो है कहा कि भगवान, आप संसार में कल्याण के लिए विचरण करते हैं, क्योंकि सत्पुरुषों का संग श्रोता वक्ता दोनों के कल्याण में होता है, क्योंकि सत्संग जो होता है पारस मणि के समान होता है। एक घड़ी से आधी घड़ी का भी जो सत्संग होता है वो प्राणियों को उद्धार करता है। तभी तो कहते हैं ना, एक घड़ी आधी घड़ी आधी में पुण्य आए, तुलसी संगत साध की हरे कोट अपराध। एक घड़ी भी अगर संतों का संग प्राप्त हो जाता है, उससे आधी घड़ी भी हो जाए, तब भी मान लो कि हमारे जन्म मरण से मुक्ति मिल जाती है, सभी पापों का नाश हो जाता है। इसका एक दृष्टांत आता है कि वशिष्ठ जी और विश्वामित्र दोनों की शत्रुता चलती थी। विश्वामित्र ने वशिष्ठ जी के सौ पुत्रों का वध कर दिया था, फिर भी वशिष्ठ जी जो है विश्वामित्र को क्षमा कर दिया। एक दिन विश्वामित्र जी वशिष्ठ जी का वध करने के लिए, क्योंकि वशिष्ठ जी से वो चाहते थे कि मुझे ब्रह्म ऋषि कहकर के पुकारे, क्योंकि विश्वामित्र ने पचास हजार वर्ष तपस्या करी, तीनों देवताओं को प्रसन्न किया। देवताओं ने कहा कि ऋषिवर, तुम राज ऋषि तो हो गए हो, परंतु ब्राह्मण जब बनोगे, जब वशिष्ठ जी तुम्हें ब्राह्मण कहकर के पुकारे। इसलिए विश्वामित्र ने वशिष्ठ जी से कहा कि आप मुझे ब्रह्म ऋषि बना दे। परंतु वशिष्ठ जी ने कहा, अभी आपके अंदर अहम है, जब तक अहम समाप्त नहीं होगा तब तक आप ब्रह्म ऋषि नहीं बन सकते हैं। तो एक दिन विश्वामित्र जी जो है उनका वध करने के लिए उनके आश्रम में छिपके बैठे थे। उसी समय देवी अरुंधति ने वशिष्ठ जी से कहा कि ऋषिवर, आज आश्रम में इतना तेज क्यों हो रहा है, बहुत अलौकिक दिव्य तेज आ रहा है। तब वशिष्ठ जी ने कहा, ये मान ऋषि जो है विश्वामित्र का तेज हो सकता है, उनके समान तेजस्वी तपस्वी संसार में कोई भी नहीं है। उस समय पर जैसे ही वचन सुने, विश्वामित्र ने देखा कि मैं इनको शत्रुता कर रहा था और ये मेरा इतना सम्मान कर रहे हैं। उस समय पर जो है विश्वामित्र आकर के वशिष्ठ जी के चरणों में गिर पड़े। तब वशिष्ठ जी ने उनसे कहा कि ब्रह्म ऋषि उठो। तब विश्वामित्र जी ने कहा, भगवान, जब मैंने आपके सौ पुत्रों का वध कर दिया, आपको भी मैं शत्रुता की दृष्टि से देखता रहा, तब आपने ब्रह्म ऋषि क्यों नहीं कहा? तब वशिष्ठ जी ने कहा कि ब्रह्म ऋषि, उस समय तुम्हारे अंदर क्रोध था, अहंकार था, आज तुम सबसे दूर हो गए हो, तुम्हारे अंदर प्रायश्चित है। तो विश्वामित्र जी ने कहा, भगवान, आप मेरे आश्रम पर आए, मैं आपको भोजन कराना चाहता हूँ। वशिष्ठ जी विश्वामित्र जी के आसन आश्रम पर गए तो विश्वामित्र जी ने पचास हजार वर्ष की तपस्या का फल वशिष्ठ जी को निमंत्रण में दक्षिणा के स्वरूप में दिया।
फिर वशिष्ठ जी ने विश्वामित्र जी को बुलाया और उन्हें जो दक्षिणा के रूप में आदि घड़ी की सत्संग का फल दिया, तब विश्वामित्र जी कहने लगे, भगवान, आपने मेरा अनादर किया है। मेरी पचास हज़ार वर्ष की तपस्या का फल बड़ा है, आपकी आधी घड़ी के सत्संग से लज्जित किया है। तो उन्होंने कहा कि मेरी आधी घड़ी का सत्संग का फल तुम्हारी पचास हज़ार वर्ष की तपस्या के फल से ज़्यादा है। दोनों अपना जो है फैसला कराने के लिए इंद्र के पास गए। इंद्र ने ब्रह्मा जी के पास भेजा, ब्रह्मा जी ने शिव के पास भेजा, शिव जी ने विष्णु भगवान के पास भेजा। विष्णु भगवान ने कहा कि तुम्हारी समस्या का समाधान स्वयं शेषनाग ही कर सकते हैं। तो उस समय पर दोनों ऋषिवा जो है शेषनाग के पास पाताल में गए और जाकर के अपना प्रश्न रखा। तो शेषनाग ने कहा कि इस समय पर मैं ब्रह्मांड का भार धारण करके बैठा हुआ हूँ। अगर थोड़ी देर के लिए आप इस ब्रह्मांड को धारण कर लें, तब मैं तुम्हारे प्रश्न का उत्तर सोचूँगा। सबसे पहले विश्वामित्र जी से कहा। विश्वामित्र जी ने कहा कि मेरी पचास हज़ार वर्ष की तपस्या का फल श्रेष्ठ है तो ब्रह्मांड मुझ पे धारण हो जाए। उन्होंने ब्रह्मांड को लिया पर संभाल नहीं सके, चिल्लाने लगे। वशिष्ठ जी से कहा तो वशिष्ठ जी ने कहा, अगर आदि घड़ी के सत्संग का फल मेरा बड़ा है तो ब्रह्मांड मुझ पर धारण हो जाए। एक तिनकी पर ब्रह्मांड को धारण कर लिया। विश्वामित्र ने कहा, महाराज, उत्तर दो। तब शेषनाग ने कहा कि उत्तर आपको मिल ही गया है कि किसका फल बड़ा है, यानी सत्संग का फल बड़ा है। इसलिए हमेशा समय निकाल करके सत्संग ज़रूर करना चाहिए। यही संत ऋषि मुनि और एवं वेदों में कहा गया है। देव ऋषि नाथ जी ने भी राजा पृथु को इसी प्रकार से सत्संग का फल दिया था और पृथु को सनकादिकों के साथ में भी सत्संग मिला। इस तरह श्री सूजी महाराज ऋषिवरों से कहते ऋषिवरों, सनत कुमार जी कहते हैं कि राजन, मनुष्य जो कुछ कर्म करता है, स्थावर जंगम जीव सभी परमात्मा ईश्वर के स्वरूप हैं, सभी उसका आधार हैं। तुम भी अपने को उनका अंश समझो। जैसे रंचु में सर्व की प्रतीति होती है, वैसी आत्मा में नाना प्रकार के माया ब्रह्म होते हैं। परंतु हर जगह पर उस शुद्ध परमात्मा को देखो, जिनके चरणों की भक्ति से योगी पुरुष अहंकार को त्याग करके परमात्मा को प्राप्त हो जाते हैं। संसार को पार करने के लिए भगवान की नौका रूपी चरणों का सहारा लो। संसार पार करने के लिए भगवान ही संसार के उद्धारक मार्ग एक नौका है। मित्र जी कहते हैं, विदु जी, सनत कुमार जी ने इस प्रकार से राजा को भगवती साधन का ज्ञान दिया और हाथ जोड़ करके उसी समय राजा पृथु ने उन सबको प्रणाम किया, कहा कि भगवान, आपकी कृपा से मेरा संदेह दूर हो गया। गुरु दक्षिणा के रूप में आपको मैं क्या समर्पित करूँ? मेरी समझ में नहीं आता। देह, शरीर, स्त्री, पुत्र, धन, दान, राजकोष सब कुछ देख रहे हैं। ये सब तो ब्राह्मण और महात्माओं के दिए हुए पदार्थ हैं। मैं उसी का उपभोग कर रहा हूँ। मेरा कुछ भी नहीं है।
ब्राह्मण अपना ही खाता है, अपना ही पहनता है, अपनी वस्तु दूसरी को देता है। ब्राह्मणों के ही अनुग्रह से भगवान क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र तीनों उसकी दी हुई वस्तुओं को भोग करते हैं। आप जैसे ब्राह्मणों को किंचित मात्र भी कभी अपना अभिमान नहीं होता। भगवान, आपने जो है जिस ढंग से मुझे वसुदेव तत्व का ज्ञान कराया, उसका जो है मैं आपको नमस्कार करता हूँ। जो विपत्ति रूपी अंधकार दूर करने के लिए सहस्त्रों सूर्यों के समान है, अभिष्ट वस्तु प्रदान करने वाले हैं, संसार सागर से पार करते हैं, उस परमात्मा को नमस्कार है। इतना कह करके प्रणाम किया। उसके बाद में जो सनकादिक ऋषि चले गए, उसके बाद में महाराज पृथु ने संसार का राज किया और संसार का राज करते हुए एक दिन मन में विचार करने लगे कि संसार में कुछ भी नहीं है, सब असार है। अपने पुत्र विजिताश्व को मंत्रियों से परामर्श करके राज अभिषेक कर दिया और उसके बाद में अपनी पत्नी के साथ में स्वयं वन में चले गए और भगवान श्री कृष्ण की कठोर तपस्या करने लगे। उसके बाद में भगवान विष्णु का, नारायण का ध्यान करते हुए महाराज पृथु जो हैं अपनी पत्नी के साथ में बैकुंठ चले गए और भगवान में ही लीन हो गए। इस तरह से राजा परीक्षित से सुखदेव जी महाराज कहते हैं कि हे राजन, पृथु के वंश में प्रपोत्र प्राचीन वही हुए। पृथु के जेठ पुत्र विजिताश्व चक्रवर्ती राजा हुए। उनके चार छोटे भाई हर्यक, रुमक, सुब्रक, देवण, उन्होंने चारों दिशाओं का राजा बना दिया। विजिताश्व का नाम दूसरा अंतर्ध्यान भी था, क्योंकि इंद्र से उसने अंतर्ध्यान की विद्या प्राप्त की थी। विजिताश्व के शिखंडनी भार्या से तीन पुत्र हुए, पावक, पविमान, शुचि। ये तीनों अग्नि जो है वशिष्ठ जी के श्राप से मनुष्य रूप में आए थे। उनकी दूसरी पत्नी नवसुनी से हरबान हुआ। उसके बयस पर गए शुक्ल कृष्ण सत्यजित वे छह पुत्र हुए। इन्हीं के आगे चल के समुद्र की पुत्री सत्यदिति से विवाह हुआ, जिससे दस पुत्र हुए। इनका नाम प्रचेता था। प्रचेताओं से जब उनके पिता ने जो है सृष्टि रचने को कहा तो समय पर वो जो है भगवान का भजन करने चले गए। पहले तपस्या करने गए, किसके बाद में सृष्टि रचेंगे। वह एक बड़ा विशाल सरोवर था जो समुद्र में कुछ ही छोटा था, उसका जल बड़ा ही निर्मल था, कमल खिले हुए थे। वहीं पर जो बैठ करके भगवान का ध्यान करना चाह रहे थे तो नीलकंठ भगवान शिव को उस तालाब से निकलते हुए देखा। उन्हें देख करके सभी प्रचेताओं ने दंडवत प्रणाम किया। भगवान शिव ने कहा प्रचेताओं, तुम प्राचीन वही के पुत्रो, तुम्हारी इच्छा जानकर के मैंने दर्शन दिया है। तुम भगवान के भक्त हो, मेरे अत्यंत प्रिय हो। जो प्रकृति पुरुष से परे भगवान के शरणागत रक्षक हैं, वो मुझे अत्यंत प्रिय होते हैं। इसलिए प्राणी को जो है भगवान श्री हरि की भक्ति करनी चाहिए। फिर भगवान शंकर जी ने जो है रुद्र गीत का उन प्रचेताओं को उपदेश दिया और उपदेश देकर के भगवान शंकर जी अंतर्ध्यान हो गए। इस जो है प्रचेताओं को भगवान शिव का ज्ञान प्राप्त हुआ। प्रचेता जल के अंदर दस हज़ार वर्षों तक तपस्या करते रहे। उधर जो उनके पिता प्राचीन वही को कर्मकांड में आसक्त देख करके नारद जी को उस पर दया गई और उसके समीप गए और जाकर के कहने लगे कि हे राजन, तुम किस कर्म से आत्मा का श्रेय प्राप्त करना चाहते हो? जो कुछ कर्म तुम कर रहे हो, इससे दुख की निवृत्ति नहीं हो सकती। तब प्राचीन वही ने कहा, भगवान, कर्म करते करते मेरी बुद्धि एकदम विमूढ़ सी हो गई है। श्रेय का मार्ग क्या है? कुछ भी ज्ञान प्राप्त नहीं होता। तब नारद जी ने कहा कि हे राजन, तुमने इस यज्ञों में जिन जिन पशुओं का वध किया है, आकाश में देखो, वो तुम्हें मारने की प्रतीक्षा करने हैं। परलोक में जब तुम मरकर के जाओगे, तब ये लोहे के तीक्ष्ण सींगों से तुम्हारा शरीर छिन्न भिन्न कर देंगे। उस संकट में जो है, तुम्हारी कोई रक्षा करने वाला नहीं होगा। हे राजन, अब मैं तुम्हारे सामने एक इतिहास सुनाता हूँ। नारद जी जो हैं, प्राचीन वही को एक इतिहास सुनाते हैं। ये इतिहास बहुत श्रेष्ठ है। ये इतिहास है कि पुरंजन नाम का एक राजा था। संसार में उसकी बड़ी कीर्ति फैली थी। उसका अभिज्ञात नाम का एक मित्र था। पुरंजन अपने रहने के लिए कोई अच्छा स्थान देखने के लिए अपने मित्र के साथ में निकला। उसको कोई स्थान नहीं मिला तो वो हिमालय के दक्षिण में गया। वह उसने दिव्य नगर देखा जिसमें नौ दरवाजे बने थे। उसमें चारों ओर परकोटर खाई थी। वन उपवन, अटारी, सोने के शिखर भवनों से वो नगर सुशोभित था। वहां की भूमि मड़ियों से बनी थी। सभी साधनों से पूर्णता नगर के बाहर एक दिव्य बगीचा था जिसमें बहुत सुंदर जलाशय झरने थे। उसे देख करके सबका मन आकृष्ट हो जाता था। उसी समय एक युवती को देखा जो दस सखियों के साथ में घूमती उधर से आ निकली। उसके दांत नास का कपोल अत्यंत मनोहर थे। उभरे हुए अपने छोटे छोटे स्तनों से अपनी साड़ी को ढकती जाती थी। पांच सिर वाला एक सर्प उसकी रक्षा कर रहा था। पुरंजन उसे देख करके मोहित हो गया। उसके पास जाकर के बोला कि सुंदरी, तुम कौन हो? किसकी कन्या हो? कहाँ से आई हो? तुम लक्ष्मी अथवा सरस्वती कौन हो? तुम मेरे साथ विवाह करके तुम इसी पुरी में रहो, मैं तुम्हें देख कर के काम से व्याकुल हो रहा हूँ। तुम मेरी रक्षा करो। हे राजन, पुरंजन की प्रार्थना सुनकर के हंसती हुई वो तरुणी बोली, हे राजन, मैं अपना नाम और गोत्र नहीं जानती, पर इस पुरी के बनाने वाले का भी ज्ञान नहीं। हे, ये सखा सखियाँ मेरे साथ हैं। मैं सो जाती हूँ तो ये सर्प इस पुरी की रक्षा करता है। तुमको मेरे नाम और गोत्र से क्या, तुम यहाँ आ गए हो तो मेरे साथ विवाह कर लो। दोनों ने विवाह कर लिया, दोनों पुरी के अंदर चले गए। दोनों ने परस्पर खूब प्यार किया, थकावट दूर करने के लिए जलाशय में प्रवेश किया। जल कीड़ा कहते उस पुरी के ऊपर के सात दरवाजे थे। पाँच दरवाजे पूरब दिशा में, दक्षिण में और एक उत्तर में, एक उत्तर में, एक दक्षिण में और पाँच दरवाजे पूरब दिशा में थे। दो दरवाजे पश्चिम भाग में थे। पुरंजन नाना प्रकार के विषयों का भोग उन्हीं दरवाजों से किया करता था। अपनी पत्नी में इतना आसक्त हो गया, जब वो खाती तभी खाता, जब वो सोती तभी सोता था, जब वो जागती तभी जागता था। नारद जी कहते हैं, राजन, राजा पुरंजन हाथ में विशाल धनुष बाण लेकर के शिकार खेलने पंचवृक्ष नामक वन में गए। रानी को छोड़कर शिकार की लालसा से धनुष पर बाण चलाकर वनों का शिकार करने लगे, अनेक जीवों को मारने लगे। उसके बाद में जब अपने महलों में आए तो समय पर अपनी रानी को ना देखकर स्त्रियों से पूछा, तुम्हारी मालकिन कहाँ है? उसके बिना सारा घर सूना पड़ता है। स्त्रियों ने कहा, राजन, तुम्हारी रानी के मन की बात हम भी नहीं जानती, ना जाने कहाँ पर है। आज नाराज़ होकर बिना बिस्तर के पड़ी है। नाजी के लगे, राजन, इस प्रकार स्त्री के पृथ्वी पर पड़े देखकर अति मधुर वाणी से उसे मनाने लगा। उसके पैर छू करके अपनी गोद में बैठा लिया। कहा कि तुम्हारे बिना पूछे में शिकार खेलने चला गया, मुझे क्षमा करो, दंड दो, पर एक बार मेरी तरफ़ प्यार की दृष्टि से देखो। इस प्रकार से जो है वो अपनी रानी को मनाने लगा। राजा पुरंजन की बात में रानी उस पर रीझ गई, प्रेम भरी चितवन से उसे निराती प्यार करने लगी। राजा रानी दोनों ने श्रृंगार किया। राजा रानी आलिंगन करते रानी गले से चिपट गई। इस प्रकार से राजा का चित्त विभोर हो गया। रात दिन पत्नी में लगा रहता। इस प्रकार से जो है स्त्री के साथ संभोग में उसने पूरा जीवन व्यतीत कर दिया। इस प्रकार से जो है उसकी युवावस्था आधे क्षण के समान भोग विलास में बीत गई। पांचाल देश के राजा पुरंजन ने उस समय पर उसके रानी से ग्यारह से पुत्र एक सौ दस कन्याएँ हुई।
राजा ने पांचाल देश के राजा पुरंजन ने अपने पुत्रों का विवाह सुंदरी कन्याओं से, कन्याओं का विवाह सुंदर वरों के साथ में कर दिया। उसके पुत्रों में से एक एक के सौ सौ पुत्र हुए। पांचाल देश में पुरंजन का वंश फैल गया। अपने परिवार में राजा की बहुत बड़ी ममता बढ़ गई। परिवार इतना बड़ा देखकर के प्रसन्न होता। एक बार उसने पशु बलि से द्वारा विशाल यज्ञों द्वारा देवता पितरों का हवन किया, जैसा कि तुम कर रहे हो। एक दिन जो है, राजा पुरंजन के नगर पर गंधर्वों के अधिपति राजा चंद्रवेग ने चढ़ाई कर दी, जिसकी सेना में गंधर्व गंधर्वियाँ युद्ध करती थी, जिनकी संख्या सात सौ बीस थी। वह सेना पुरंजन की पुरी को नत नष्ट भ्रष्ट करने लगी। पुरी के रक्षक वो अजगर सर्प जो है, अकेला सैनिकों से लड़ने लगा, उसके साथ युद्ध करने लगा, पर विशाल सेना के सामने अकेले युद्ध नहीं कर पाया। राजा को नगर परिवार की चिंता सता रही थी। वो इस चंद्रवेग राजा की पुत्री जरा थी, जो त्रिलोकी को अपना पति बनाना चाहती थी, किंतु उसे किसी ने स्वीकार नहीं किया। हे राजन, एक दिन मैं ब्रह्म लोक से पृथ्वी लोक पर आ रहा था, मेरी उस जरा से भेंट हो गई। उसने मुझे भी पति बनाना चाहा, तब मैंने मना कर दिया। तब उसने मुझे श्राप दिया कि तुम मेरी इच्छा की पूरी नहीं कर रहे, इसलिए पृथ्वी पर एक जगह नहीं रुक पाओगे। फिर मैंने उसे समझाया कि तुम यमराज भय को अपना पति बना लो। मेरे के अनुसार कन्या भय के पास गई। भय ने उससे कहा, यह संसार में तुम्हें कोई गैर नहीं करता, तो तुम गुप्त रूप से सब प्राणियों का उपयोग करो। मेरे सैनिकों के साथ जाकर प्रजा का श्रृंगार करो। प्रज्वार मेरा भाई है और तुम मेरी बहन बन जाओ। तुम दोनों के साथ गुप्त रूप से संसार में भ्रमण करके तुम्हारा मनोरथ पूर्ण करूंगा। नाथ जी कहने लगे, यमनेश्वर राजा भय के सेनक प्रज्वास काल कन्या जरा के साथ पृथ्वी पर घूमने लगे। उन्होंने बड़े वेग से राजा पुरंजन की पुरी, जिसकी रक्षा बूढ़ा सर्प करता था, उसे घेर लिया। काल कन्या जरा बलात्कार से उस पुरी का उपभोग करने लगी। यमनी सेना ने चारों से उसे नष्ट भ्रष्ट कर दिया। उस समय पर राजा भय के बड़े भाई प्रज्वाल ने आकर पुरी में आग लगा दी। पुरंजन व्याकुल हो गया। उसे अपने पुत्र पौत्र स्त्री कन्याओं की चिंता सताने लगी। सोचने लगा, मेरे ना रहने पर मेरी स्त्री किस प्रकार घर का भार संभालेगी? ये बड़ी पतिव्रता है, इसे मैं कहाँ पाऊंगा? सारी पुरी नष्ट भ्रष्ट हो गई। इस प्रकार नरक में सैकड़ों वर्ष तक नरक यातना भोग करके पुरंजन अगले जन्म में विदर्भ के घर में कन्या के रूप में उत्पन्न हुआ। राजा पुरंजन की उस समय पर मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद वो नरक को गया।
नरक में सैकड़ों वर्षों तक नरक होगा। फिर उसने विदर्भ देश के यहाँ कन्या के रूप में जन्म लिया। इसका नाम बेदर्भी पड़ा। जो स्वयंवर हुआ तो राजा मैलध्वज ने राजाओं को जीतकर इससे विवाह किया। मैलध्वज के जो है सात पुत्र एक कन्या थी। सातों पुत्र दिवण देश के राजा हुए, जिनके बहुत संतानें हुई। फिर मैलध्वज की कन्या का विवाह अगस्त के साथ हुआ, जिसके पुत्र ऋणचुट हुआ। ऋणचुट का विवाह हुआ। राजा मलयध्वज अपने पुत्रों को पृथ्वी का राज सौंपकर श्री कृष्ण भगवान की आराधना करने चले गए। इनके पीछे रानी विदर्भी चली गई। वहां नदियों में स्नान करके राजा में चित्त धारण करके कठोर तपस्या करने लगे। तो राजा जो है सौ वर्ष तक भगवान श्री कृष्ण की तपस्या करते रहे। लास्ट में भगवान के लोक को चले गए। तो उस समय पर वो विदर्भी रानी जो है मुझे अकेली छोड़कर कहाँ गए हो, विलाप करने लगी। पति के लिए सती होने का विचार कर रही थी। उसी समय उसके पूर्व जन्म का अभिज्ञात नाम का सखा गया। मधुर वाणी में बोला, अरे तू कौन है, किसकी कन्या है, ये कौन सो रहा है, तू किसका शोक कर रही है? मैं तेरा मित्र हूँ, तू मुझे भूल गई है। हम तुम दोनों किसी समय मानसरोवर में बिछाते थे, तुम मुझे छोड़ करके विषय भोग के लिए किसी स्त्री के साथ नगर में चले गए। वहां किसी रानी से तुम्हारा संबंध हो गया, उसी से तुम्हारी ये दशा हुई है। ना तुम विदर्भ की कन्या हो, ना ये तुम्हारा पति है। ये नौ दरवाजे वाले पुरी में तुम्हारे घूमने का फल है। इसी से तुमको ये सब विपरीत हो गया है। मुझ में और तुम में कुछ भी अंतर नहीं है। इसका मित्र को समझाया, उसे ज्ञान हुआ, पूर्व जन्म याद आया और दोनों मित्र आपस में मिलकर के प्रसन्न होने लगे। हे राजन, मैंने जो है तुम्हें इस पुरंजन की कथा सुनाई। इस कथा का अभिप्राय क्या है? राजन, ठीक ठीक से इस कथा को समझना चाहिए। पुरंजन कौन है? ये जीव ही पुरंजन है। अभिज्ञात नाम का जो उसका सखा है पिछले जन्म का, वो ईश्वर है। हम अपने मित्र ईश्वर को छोड़ करके इस संसार में नौ पुरी वाले दरवाजे मनुष्य शरीर में आते हैं। इस संसार में कीट पतंग पशु पक्षी योनियों में आते हैं। ये हिमालय के दक्षिण वर्ष भारत में आकर के हम जन्म लेते हैं। मनुष्य योनि को देखकर हम बड़े प्रसन्न होते हैं। इस पुरी के दो नेत्र, दो नासका के छिद्र, एक मुख, पांच दरवाजे पूरब में, उत्तर दक्षिण में दोनों कान के छिद्र, दरवाजे दो पश्चिम में जो मल मूत्र के द्वार हैं। इसमें शब्द, स्पर्श, रस, रूप, गंध पांच बगीचे हैं जिनमें वो पुरंजन घूमता है। ये बुद्धि है, इसके साथ में जीव विवाह कर लेता है। इसके दस सखा दस इंद्रियां हैं। इस प्रकार से इसका जो बैदल नाम का मंत्री है, वो मन है, जो इंद्रियों का नायक है, जो पुरी की रक्षा करने वाला पाँच सिर का सर्प है, वो पाँच विषयों को पूर्ण करती है। ये पांचाल देश है, इसलिए हाथ पैर जो छिद्र हैं, इस कारण अंधे कहे जाते हैं। जीव इन्हीं में जो भटकता रहता है। इसके एक से दस कन्या जो हैं, वो बुद्धि बुद्धि की अनेक वृत्तियाँ हैं। प्राणी जो है, विषय भोग में फंसा रहता है, जो चंद्र वेग नामक गंधर्व राज चढ़ाई करता है। काल और रात दिन, उसका नाम काल है। दिन रात जो है, उसकी जो गंधर्व सेना है, जो सात से बीस होते हैं, दिन और रात जो है। देवपुरी की आयु को ये क्षीण करता है और जरा नामक जो कन्या विवाह करती है, वो हमारा बुढ़ापा है। वह बुढ़ापे में जरा के साथ भाई आता है, वो वह है। काल की कन्या त्रिलोकी में कोई उसका वर्ण नहीं करता, उसके वर्ण करने से रूप हो जाता है। ययाति के पुत्र पुरु ने भी इसका वर्ण किया था, जिससे प्रसन्न होकर जरा ने पुरु को भूमंडल का अखंड राज्य दिया था। इसलिए ये जरा जो है, यमराज के लिए काम करती है, मनुष्यों के कल्याण के लिए उनके कानों के समीप जाकर के कहती है, अरे प्राणी, भगवान के चरण कमल का भजन कर, यह भजन तभी सफल होगा जब दो वस्तुओं को मन से दूर कर देगा। पराई स्त्री को बुरी दृष्टि से मत देखो, दूसरे की संपत्ति को हड़पने की मत सोचो। जरा अवस्था मनुष्यों को कुरूप कर देती है, इस पर जरा ध्यान दो। जब जरा अवस्था आती है तो उस समय पर जरा से विवाह होने पर उपभोग करती है, शरीर सूख जाता है, चलना फिरना कठिन हो जाता है, दांत गिर जाते हैं, दृष्टि कम हो जाती है, कानों से सुनाई नहीं पड़ता, मुख से लात टपकती है, सगे संबंधी बात नहीं सुनते, पत्नी सेवा नहीं करती। अधिक क्या कहें, पुत्र को भी पिता की दृष्टि, पिता को शत्रु की दृष्टि से पुत्र देखता है। तभी तो कहते हैं, अंगम गलितम पलितम मुंडम दसन विहीनम जातम सुन्नम भज गोविंदम भज गोविंदम भज गोविंदम भज मूर्मते। अंग शीतल हो जाता है, बाल पक जाते हैं, मुख में एक दांत भी नहीं रहता, लाठी का सहारा रहता है। इसलिए अरे प्राणी, गोविंद को भज, गोविंद को भज, गोविंद को भज। इस प्रकार से जो है बुढ़ापे में कुत्ते की तरह रोटी का टुकड़ा मत खा, भगवान का भजन कर, ये संसार में सब कुछ बेकार है। हे राजन, तुम्हें ये ज्ञान समझना चाहिए।
जैसे नारद जी ने प्राचीन वही को ज्ञान दिया, प्राचीन वही जो है नारद जी को प्रणाम करके भगवान का भजन करने के लिए वन में चले गए और भगवान श्री कृष्ण की आराधना करते हुए भगवान के लोक को प्राप्त हुए। श्री सूत जी महाराज कहते हैं, ऋषियों, आज की कथा जो है हमने पुरंजन और प्रचेताओं की सुनाई, इसे सुनने से मोक्ष प्राप्त होता है, पाप निवृत्त हो जाते हैं। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।